आपके इस सेजिन में स्वागत है आज मैं आपको वेस्टीज के उन चुनिंदा प्रोडक्स के बारे में बताऊंगा जो आपकी आपके आपको और अपने परिवार को इन बिमारियों से बचा पाएंगे क्योंकि आजकल हमारा खानपान ऐसा हो गया है कि खानपान में जो पोशन हमें मिलना चीए वो मिलता नहीं है और प्लस हम इतने जरू से ज़्यादा बिजी रहने लगें कि भागदार वाली जिंदगी में हम अपने शरीर का ध्यान नहीं रखवा रहे हैं आजकल हवा भी शुद्ध नहीं रह गई हए और पानी के लिए तो फिल्टर हर घर में लगे रहे हैं उसके लावा खाना जो हम खारे रहे है वह भी पोशन के लिए नहीं खा। केवल स्वाद के ले खाते हैं खाना बनाने का तरीका चेंज हो चुका है खाना नए नए ऐसे खाने आगए हैं जैसे पिज़ा बर्गर चाउमीन जिसकी वैसे हमारे शरीर पर दुष्ट प्रभाव पर रहे हैं तो देखें हमारी इंम्यून सिस्टम जो रोग प्र्वराज शमता में तब प्रॉलम होने लगती है जब वह कम सक्रिय होता है अगर हमारे इम्मण सिस्सम सक्रिय होगा तो हम हर ट्राइट की बिमारी से अच्छी रासे लड़ाई कर पाएंगे और अपने आपको संक्रम से देखा काफी लोग बचे रहा गए और काफी लोग को करोना ने जकड़ लिया और देखें जिन लोगों की रोग प्रद्रोरक्षमता अच्छी थी वो करोना से बचे रहा गए और करोना हुआ भी तो बहुत जल्दी जादा दुश्प्रवाब नहीं कर पाया इसी दिरा से जादा करने के लिए अच्छी करने के लिए कुछ पाच उपाय में आपको बताऊंगा हमें ऐसा खाना खाना जीए जिसमें सारे पोशन हो सारे विटामें न्यूट्रियंट जो भी हमें चाहिए होते हैं बॉड़ी में वह सारे हो तो एक बैलेंस डाइट जिसको टहलना जॉगिंग यह जरूर करना चाहिए शोधावा में शोधावा काफी कम मिलती है लेकिन फिर भी आप थोड़ा शारे दे गतिवीरी जरूर करिए वियायाम भी करिए और कम से कम आदा घंटा पूरे दिन में से निकाली अपने शरीर के लिए इसके बात टाइम टाइम पर डीटॉक्स भी करिए देखिए डीटॉक्स क्या होता है हम अपनी बॉड़ी की भार से तो सफाई कर लेते हैं लेकि अंदर से सफाई नहीं हो पाती है तो अंदर हमारे कुछ जहरीले परदा इखटे हो जाते हैं उसकी वैसे हमें प्रॉलम होने लगती है कुछ ताइम तो सबसे अच्छा डीटॉक्स की चीज है पानी तो आप रोजाना कम से कम आठ ग्लास पानी जरूर पीना चाहिए हर किसी को जिससे की हमारी बॉड़ी की अंदर से साफ सफाई हो जाए उसके लावा एक परियाप नींद ले कम से कम साथ से आठ घंटे की नींद आपकी होन अगर आपके जिंदगी में कोई तनाव है तो काम ऐसा करिए जिससे कि आप उससे बस सके और आपकी जिंदगी में तनाव कम से कम रह पाए तो यह चीजे पांच उपाय अगर आप करेंगे तो आपकी रोग प्रदिदोदक्शम्टा अच्छी बनी रहेगी और आप हर तरह की बिमारी से अपने आपको भी और अपने बच्चों को अपने परिवार को भी बचा सकेंगे तो देखिए इसी शिंग्ला में हमारे पास पांच प्रदक्श हैं जो आपकी रोग प्रदिदोदक्शम्टा को अच्छी करते हैं जिसमें सबसे पहला है वेस्टीज स्पॉल् प्रक्ति ने इसको स्फरूप दिया ता सारे तीन अरब साल पहले वा यह कांदो का उत्वाइण करता है वा यु मंदल में ऑक्सीजन इसी प्रोड़क्त से आती है और इस परिथ्वी परला गीने वाला गील कच्छ्वा होता है कच्छवा भी इसी समुंदर की काई का सेवन करता है और ये ही हमारा सप्लिमेंट के फॉर्म में अवलेबल है और खास बात ये है कि हमारी बॉड़ी को 46 पोशक पर चीह होता है जिसमें से 43 इसमें है क्यों विटामेस ही नहीं है लेकिन बाकी सारा पोशन इसमें है तो एक तरह से अगर हम ये एक सूपर फूड है और ये हमें खाने की अगर जो भी कमी हो रही है उसकी पूर्दी करता है कुछ और जानकारी मैं देना चाहूंगा आपको कि देखें इसमें सोया बीन में बहुत प्रोटीन होता है शह गुने से जादा इसमें प्रोटीन की मात्रा होती है प्लस दालों से तीन गुना अधिक प्रोटीन और गाये के दूर से चौदा गुना जादा पोशन होता है इसमें तो आप देख सकते हैं कितना मिरेकल फूड है कितना चमतकारी खाना है यह और स्पॉडिना में विटामिन B12 बहुत ज़्यादा मात्रा में पाये जाते हैं इसके इलावा इरन इसमें बहुत होता है और इरन भी कम नहीं पालक से पास से आठ गुना जादा होता है उसके लावा बीटा केरोटिन विटाइमिन ए जो गाजर में काफी जादा पाया जाता है उससे भी 25 गुना जादा इसमें पाया जाता है और एक और जानकारी में आपको देने चाहूँ कि जो हमारे अंट्रिक्ष में विग्यानी जाते हैं वो भी इसी के कैप्सूल ले जाते हैं क्योंकि वहां पर अंट्रिक्ष में कुछ भी बनाना और खाना पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि वो सब हवा में रहता है तो और एक और अमेजिंग फैक्ट है इसके बारे में कि अगर आप 100 किलो ग्राम सब्जियों को मिला ले उसमें जो पोशन होगा वो एक किलो ग्राम सब्जी या फल खाने होगे लेकिन यहां एक किलो में आपका काम हो जाता है तो देखे बिमारियां तब होती है जो हमारे में किसी पोशन की कमी होती है किसी विटामिन की कमी होगी किसी मिन्वल की कमी होगी इवन कैंसर की विमारी और कुछ नहीं है उसमें हमारे पोशन की क निले जाती है तो यह भरपूर आपको भोजन देता है और अगर आपको बजन कम करना है तो आप अगर लाटका खाना स्किप करके अगर यह दो कैपसूल स्पुल्डिना के भी खालेंगे तो आपको कमजोरी बिल्कुल महसूस ही होगी आपको और आपको बॉडी को जो चाहिए वो आपको पूरा मिल जाएगा तो अगर कहीं आप ट्रैवल कर रहें देखें भार खाना खाने के लिए टाइम नहीं है आप साथ में स्पुल करेगी आपकी सबसे अच्छी बात है कि रोग प्रदूर चम्पा को अच्छा करेगी देल की बिमारियों के लिए देल को भी स्वस्थ रखेगी और आपका हाजमा को अच्छा कर देगा और आखों की रोश्णी को भी अच्छा करता है और अगर खून की कमी है क्योंकि इसम इसके बाद अगला प्लाइक आता है अलोविरा आजकल हर घर में भी लगाया जाता है और अलोविरा को एक मिराक्ल प्लांट के रूप में भी जाना जाता है इसे बहुत सारे जो हमारे स्किन के लिए काफी अच्छी होती है आप देखें अलोविरा की प्लांट का स्किन पर लगा रहे हैं या इसका जूस पी रहे हैं तो इसका मतलब हम pollution भी पी रहे हैं हमारे जो अलोविरा की capsules हैं यह अनुकूल परिस्तितियों में बिलकुँ शुद वातावरन में उगाए जाते हैं और उनके capsules बनाया जाते हैं इसके लावा अलोविरा की बहुत सारी variety होती है बहुत सारी variety होती है जिसमें से कुछ विशेले भी होते हैं poisonous होते हैं जहरीले होते हैं लेकिन यह जो हमारी body के लिए best होते हैं उन्हीं aloe vera से यह बनाई जाती है तो aloe vera का काम क्या है यह आपके skin के लिए काफी अच्छी है किसी भी type की cubs की problem है gas की problem है भूख ना लगना या खाना हजम ना उसमें यह फायदा करती है इसके लावा बाल जड़ने की शिकायत है आखों की रौशनी आखों का नंबर जादा है उस case में भी यह काफी ज्यादा यूसफुल है तो यह हर कोई ले सकता है किसी भी तरह का skin infection है तब भी आप यह ले सकते हैं इसके बाद आता है वेस्टीज आमला हम सब जानते हैं आमला काफी खटा होता है खाने में और इसके लावा यह इक निपने सबकेश्ता है किरो ने करोना से बच्ने के लिए रिद्धारं से जानता पर यह उसके साथ जिन लोगों को करोना हो गया उनको भी बोला गया था इसी वशेसे आपने देखा होगा उस टाइम आमले का रेट नीबू का रेट संट्रे मौस्वी का रेट काफी ज़ादा वो गया था वह इसी वशेशन वश्य वाद क्यों विटामिसी का कंसम्शन ज्यादा बोला गया था और यह इसकी खाश बात यह है कि आमला को 3000 सालों से भ काफी जादा होता है तो आमला को खाने के कहीं तरीके हैं या तो आमले का दूस पी लीजे या आमले का मुरब्बा खा लीजे आमले के मुरब्बे में क्योंकि आमला ऐसा खटा होता है उसको मिठास लाने के लिए काफी जादा चीज़ी मिला ही जाती है और एक टाइम ऐसा आ आएगा और किसी भी टाइब की खासी जुखाम है उससे भी आपको फायदा करेगा और आपको उसके साथ साथ आपको छोटे-छोटे रोगों से भी बचाएगा जैसे सल्दी जुखाम, खासी और मौसम चेंजियों के विज़े से बिमार पढ़ना तो यह उससे भी आपको ग्लो करने लगती है आपके नाखुन भी ग्लो करने लगते है और आमला आपके पाचन क्रिया को भी अच्छा करेगा आपका हाजमा अच्छा होगा और आपका शरीर का संतुलिक विकास भी होगा अगला प्रड़ट है हमारा वेस्टीज नोनी नोनी बेसिकली अननास प्रजादी का फल होता है और नोनी में जेरा नाइन एक चीज होती है जो काफी अधिक मात्रा में पाए जाती है और देकिन नोनी पे काफी शोट किया गया है और हमारे पूर राश्त्पती एपीज जोटे हो जाते हैं या बन हो जाते है उससे हम जो खाना खाते हैं वो पोशन हमें मिल नहीं पाता है काफी लोग आपने देखा होगा काफी लोग खाना तो अच्छा खाते हैं डाइट अच्छी है उनकी लेकिन फिर भी शरीर को लगता नहीं है वो इस वैसे क्योंकि उनके कोशियाओं के छेद या तो छोटे हो गए है या बंद हो गए है तो 09 उन छेदों को खोलने का काम करता है प्लस उन छेदों को बड़ा कर देता है जिससे की कोशन आपकी बॉड़ी में पूरी तरह मिल पाए को इसमें यह अननास टाइप का फल होता है और अननास से इसमें 40 गुना जादा इसमें 09 पाए जाता है तो यह काफी अच्छी चीज है आपकी सेहत के लिए और इसके कि सास की तकलीफ है मिला सास लेने में कुछ प्रॉलम होती है या अस्मा डम जिसको कहते हैं अस्मा दमा की प्रॉलम है चेंजह होने की वैसे आपको छी के ज़ादा आती है या आपको धसका सा रहता है उसके लिए आप नोनी लीजें नोनी काफी अच्छी दासा अराम करता है इसके लावा काफी लोगों को माइग्रेन की प्रॉलम होती है माइग्रेन मतलब आदे सर में दर्द तो वो उससे भी आपको छुटकाला दिलाएगा प्लस कैंसर के लिए ये काफी अच्छी चीज़ है कैंसर पेशन्स के लिए ये काफी अच्छा काम करता है किसी भी टाइप की कब्स की शिकायत है डाटों में दर्द है या मसूरों में दर्द हो रहा है तो ये उसमें काफी अच्छा काम करेगा इसके लावा ये आपका शुगर लेवल और ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल करने का काम करता है बाकी लेरी इस प्रॉलम के लिए भी काफी अच्छा काम करता है हर्मोनल प्रॉलम के लिए तो ये इसमें एक चीज एक फल है लेकिन उसके लाव हो जाए है तो इसको आपको खाली पेट लेना होता है बनाद एक कैप्सुल सुगे को खाली पेट अगर आप ये पहली बार शुरू करते है तो आपको पन्रा दिन तक केवल एक कैप्सुल लीजिए सुगे को खाली पेट उसके बार फिर आप पन्रा दिन के बार एक और कैप्सुल दिन में दो बार ले सकते हैं एक तो सुबह खाली पेट और एक राट को खाने से आदा गंटे पहले तो यह आपको काफी अच्छी आसे काम करेगा इसके बाद आता है हमारा कॉलोस्रॉम देखिए अभी जो मैंने प्रोड़क्ट बताए यह केवल अडल्स को देने है बलकि 14 सार से उपर के बच्चों को और बरों को आप दे सकते हैं कॉलोस्रॉम हमारा जो प्रोड़क्ट है यह 5 सार से उपर का कोई भी ले सकता है देखिए कॉलोस्रॉम को मतलब क्या होता है कॉलोस्रॉम का मतलब है प्रकृति का पहला आहा गाय जब बश्रा देती है उसका शुरू में जो खीस निकलता है उसी के यह कैप्सूल है और उस इसमें काफी जादा शारिदिक विकास के लिए काफी अच्छा लापकारी है यह आज कल देखिए बच्चों का खानपान ऐसा हो गया है कि उनमें ग्रोध और हाइट कम रहती है शारिदिक विकास नहीं हो पाता या मौसम चेंज होने की वैसे वह जल्देली बिमार परते है इन सभी प्रॉलम से छुटकारा दिलाएगा इवन कुछ अडल्स को भी प्रॉलम होती है किसी भी टाइप की अलर्जी होती है जिसकी वैसे वो मौसम चेंज होने के बिमार परते हैं या कई धूल वाली जगे पर चलेगे तब उन्हों उन्हें चीके आने लगती हैं तो इन सभी प्रॉलम से आपको छुटकारा दिलाएगा और कोशिकाओं में यह कोशिकाओं में एक इम्मुनिटी देता है उनको स्ट्रॉंग करता है जिससे कि वो किसी भी तरह के इंफेक्शन से बस सके इवन यह अगर आप कही भार पार्टी में गए और आपको कप्स की है और इसको भी मैं आपको बताना चाऊँगा डेट्र ऐाट लेकिक हां चाहां किया काम कैसे गए जब वह हमें कोई इंफेक्शन होता है चाह हो पेट का इनफेक्शों हो या खासी जुकाम का इंफेक्शन हो तो जो किटान हो होते हैं हमारे शरीर में प्रवेश कर लेते हैं और हमारी जो आते होते हैं बहुत जल्दी पहुत है लिए जल्दी वह जादा हो जाते हुआते हैं कि आपने देखा हो कि जब भी हमें infection होता है सार्टिंग में थोड़ा कम होता है, फिर धीरे धीरे वो ज्यादा होता जाता है, तो यह जो आटों की दिवारों से हमारी चिपक जाते हैं, उसकी वैसे यह जो केटानू होते हैं, यह पूरी स्वतन्त हो जाते हैं, पूरे freedom हो जाते हैं, और multiply होने लगते हैं, एक दुगना, तिगना, चारबुना इतने हो जाते हैं, और फिर हमें बिमारी की काफी ज्यादा stage हो जाती है, और हम ज्यादा बिमार पर जाते हैं, अब कॉलस्तों क्या करेगा, कॉलस्तों जैसी हमारी आतों से क्वास है, तो वहां पर वो एंटी बॉडि बना रहता है, जिसकी वैसे जैसे आप डाग्राम में देख रहोंगे, जैसे आप फोटो में देख रहोंगे, कि वो चिपक गया कॉलस्तों किटानों से, और वो किटानों का नाश हो जाता है, तो देखें, पास साल से उपर के बच्चे, मैं समझ सकता हूं कि वो सटक नहीं पाएंगे, पास से दस साल क बच्चे दसा से उपर का तो कोई भी सटक लेगा कैप्सुल को तो आप इसको कैप्सुल खोल के जो अंदर एक मिल्क पौडर निकलेगा दूद का पौडर सा निकलेगा जिसका कोई स्वाद ही नहीं है तो वह उनके मुँँ में आप डाल सकते हैं जिससे कि वह असानी से खेल को एक कैप्सुल काफी है अगर आप अडर्ट्स को देना चारें तो अडर्ट्स दो कैप्सुल ले सकते हैं यह गैस की प्रॉलम सब चीजों से चुपकारा दिलाएगा प्लस किसी भी टाइप की ऐलर्जी है या जुखाम खासी है उसको भी ठीक करना एकां करता है और मैंने हर में कॉलस्ट्रम जरूर होना चाहिए क्यांकि आजकल देखे हमारी हमें स्टॉंग रखनी पड़ेगी तब ही हम अपने आपको और अपने परिवार को इन लोगों से जो हर साल नहीं नहीं आते हैं उनसे बचा पाएंगे तो यह पाच जो हमारे इम्मुनिटी बूस्टर प्रोड़क्स हैं इनका सेवन आपको रेगुलर्ली करना चाहिए और इम्मुनिटी बूस्ट के प्रोड़क्स हमारी और कैटेग्री में भी आते हैं जैसे प्राइम कैटेग्री आती है उसमें इम्मुनिटी को विटामिन लेने का दो नए तरीके कंपनी ने लॉंच करें जिसमें विटामिन गमीज हैं जो टॉफी के शेप में होती हैं और टॉफी के सासा हमें पोशन भी मिलता है उसके लावा हमारे एब्सारविट स्प्रेय भी है जो आपको पोशन देते हैं केवल जीब के नीचे स्प्रेय करना होता है और उससे भी हमें पोशन मिलता है तो बाकी ये पाँच प्रोडक्स हैं जिनकी काफी ज्यादा यूसेज है और आपको जरूर ये यूज करना चीए क्योंकि देखे सेहत है तब ही सब कुछ है और सेहत अच्छी नहीं होगी तो हमारी काफी सारा पैसा हमाएं सेहत को ठीक करने में ही लग जाएगा तो बच्चों के सेशन मेरा ही तक था मुझे आशा है कि मैं आपको रोख रोड़क्स शमता के प्रोडक्स आपको की जानकारी दे पाया होंगा जिससे कि आपके घर में जाल स्यारा लोग स्वस्रें और अच्छी रासे आप मेहनत करके अपने जो भी आपका काम है आप वो कर सकें तो मेरा से कि मांदे पूंबedel जोग स्यार आपको काम है वो अ वो बा waktu क्राशकी कि यिसक आपको में जाल स्यारा लोग।